हे वाईटीबीएस की हालचाल, वेलकम बैक टू चैनल। दोस्त, दो दिन पहले मेरे एक व्यूअर ने मुझे कमेंट किया कि किसी अननोन ट्रैवल कंपनी से उन्होंने अपने manali के पैकेज को बुक करवाया, 30% की अपफ्रंट एडवांस पेमेंट करी और अब उस ट्रैवल कंपनी से किसी भी प्रकार से संपर्क नहीं हो पा रहा है, मेरी हेल्प करिए। दोस्तों, मैं YTBHARAT पर हमेशा आप लोगों के लिए वेरीफाइड ट्रैवल कंपनी इसलिए लेकर के आता हूं ताकि आप इस तरह की ऑनलाइन धोखाधड़ी से बच करके रहें। किसी भी अननोन ट्रैवल कंपनी से आप अपने ट्रैवल पैकेज को बुक ना कराएं, हमेशा वेरीफाइड ट्रैवल कंपनी से ही पैकेज को बुक करवाएं जो भी आपकी नोन है, या YTBHARAT पर जो सबसे ट्रस्टेड ट्रैवल कंपनी मैं आपके लिए लेकर के आता हूं, पूरी जांच परख करके खुद ट्रैवल करके मेरे बहुत सालों सालों से इन ट्रैवल कंपनी के साथ ट्रैवल के साथ संपर्क रहे हैं और बहुत जबरदस्त एक्सपीरियंस रहा है। और पिछले दो महीनों में लगभग 500 से ज्यादा व्यूअर हमारे जाकर के इस वेरीफाइड ट्रैवल कंपनी के थ्रू ट्रैवल कर रहे हैं और एक सिंगल कंप्लेंट उनकी तरफ से YTBHARAT channel पर अभी पोस्ट नहीं की गई। आप पूरे चैनल पर लाखों लाखों कमेंट को पढ़ सकते हैं, एक सिंगल कंप्लेंट नहीं है इन ट्रैवल कंपनीज के थ्रू। इसीलिए हमेशा YTBHARAT पर मैं आपके लिए पैकेज लेकर के आता हूं, अलग-अलग टाइप के पैकेज, इंडिया के कोने-कोने के पैकेज आप लोग लेकर के जाइए और अगर अच्छा लगे तो अपने फीडबैक भी YTBHARAT पर जरूर शेयर करिएगा। वीडियोस तो आप लोग शेयर करते ही हैं, आपके फीडबैक रिटर्न में जब आएंगे तो और लोगों का भी ट्रस्ट YTBHARAT के वेरीफाइड ट्रैवल पार्टनर के साथ बनेगा। दोस्तों, मैं आपको इंश्योर करना चाहता हूं कि YTBHARAT का कोई भी वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, free of cost non sponsored video YTBHARAT पर बनाए जाते हैं। इसीलिए आपको यहां पर लिमिटेड ट्रैवल कंपनीज के ही वीडियो मिलेंगे, बहुत सारी ट्रैवल कंपनीज के वीडियो नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये वो ट्रैवल कंपनी है जिनके थ्रू मैं सालों से ट्रैवल करता रहा हूं। किसी भी तरह का धोखाधड़ी आपको यहां पर इस YTBHARAT channel पर नहीं देखने को मिलेगी और एक्सपीरियंस तो नंबर वन होने ही वाला है। दोस्तों, अब आते हैं काम की बात पर। आपको आज मैं आपकी बहुत ही हैवी डिमांड पर एक पैकेज क्राफ्ट करके लेकर के आया हूं और आपको बता रहा हूं manali और शिमला अगर आप ट्रैवल करना चाहते हैं, वो भी वाया कार, और चार लोग अगर ट्रैवल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और कॉस्ट इतनी इतनी कम है कि आप लोग इसको बिना लिए रह नहीं पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर की डिमांड है। आगे जो ट्रैवलिंग होने वाली है, छुट्टियां आ रही हैं, समर वेकेशंस हैं, होली की भी छुट्टियां आ रही हैं, ऐसे में बहुत सारे ट्रैवल फैमिली के साथ ट्रैवल कर रहे हैं, चार लोग एक साथ ट्रैवल कर रहे हैं, तो उनके लिए शिमला प्लस manali का फाइव नाइट सिक्स डेज, मतलब आपको रुकने को मिलेगा फाइव नाइट सिक्स डेज में manali और शिमला एक साथ। इसमें आप ट्रैवल करिए और बाकी जो आपका टाइम होगा वो आपका ट्रैवल टाइम होने वाला है। इसके अलावा तो बने रहिए YTBHARAT के वीडियो पर लास्ट तक। आइए मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पे लेकर के चलता हूं और आपको इस बहुत ही बेहतरीन पैकेज की सारी इंफॉर्मेशन देना स्टार्ट कर देता हूं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, भूल गए हैं, तो अभी जाकर के नीचे रेड रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें और पैकेज बुक करने के लिए वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर कॉल करके अगर बुक करवाना चाहते हैं तो बुक करवा लीजिए, नहीं तो आप किसी भी अपने नॉन ट्रैवल कंपनी से इन पैकेज को कोटेशन लेकर के बुक करवा करके एंजॉय कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों मैं आ गया हूं आपको लेकर के अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और ये पैकेज जो है वो बहुत ही जबरदस्त होने वाला है। फाइव नाइट सिक्स डेज के इस पैकेज में आपको टू नाइट शिमला में स्टे मिलेगा और नेक्स्ट जो थ्री नाइट का स्टे होने वाला है वो आपका manali में होने वाला है। आइए शुरू करते हैं डिटेल आइटनरी। सबसे पहले आपको मैं बता देता हूं इस पैकेज में क्या-क्या इंक्लूडेड रहने वाला है, वो आप देख लीजिए। उसके बाद आगे चलते हैं, डेली आइटनरी बताते हैं। पैकेज इंक्लूजन में two night accommodation in Shimla आपको प्रोवाइड किया जाएगा, three night accommodation in Manali provide किया जाएगा और जो बाकी नाइट्स होंगी वो आपके ट्रैवल के अंदर बीतने वाली हैं। आपको जब भी आप चेक इन करेंगे आपको वेलकम ड्रिंक ऑन अराइवल मिलेगा, फाइव मॉर्निंग टी, फाइव ब्रेकफास्ट और फाइव डिनर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। लंच टाइम में आप हमेशा बाहर रहेंगे, इसलिए आपको लंच की फैसिलिटी नहीं प्रोवाइड की जा रही। पिक एंड ड्रॉप आपको मिलेगा वाया दिल्ली से और जितना भी आपका ये ट्रांसफर होगा, साइट सीन होगा, वो सब का सब स्विफ्ट डिजायर कार से होने वाला है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है पैकेज, बहुत ही फन आएगा आपको। सारे toll tax, parking charges, driver charges, fuel cost सब कुछ इंक्लूसिव है। आपको सिर्फ क्या करना है, इस पैकेज का एक ही टर्म एंड कंडीशन है, आप लोग कम से कम चार लोग होने चाहिए। दोस्तों इसकी कॉस्ट अगर आप लोग चार लोग होंगे तो आपको पर पर्सन पड़ने वाली है थ्री स्टार होटल के साथ आठ हजार चार सौ रुपया पर पर्सन। जो होटल होने वाले हैं वो होने वाले हैं डिलक्स होटल manali में the lodge, president hotel, country cottage या इससे सिमिलर, शिमला में एल्पाइन रिट्रीट शिमला या हिल व्यू या इससे सिमिलर। तो दोस्तों अगर आप दो लोग भी हैं तब भी आप इस पैकेज को बुक करवा सकते हैं, लेकिन ये कॉस्ट में थोड़ा सा इंक्रीज होने वाला है।
आप इस पैकेज को अवेल कर सकते हैं। करना बहुत सिंपल है, जस्ट ट्रैवल कंपनी के नंबर पे कॉल करें जो वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और अपने पैकेज को बुक करवा लें और इंजॉय करें। आइए दोस्तों, डे वाइज आइटनरी देखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डे वन पर अराइवल होगा आपका दिल्ली के अंदर, और उसके बाद आप चाहे रेलवे स्टेशन से आइए, चाहे आप एयरपोर्ट से आइए, जहां भी आपका अराइवल होने वाला है वहां पर आपकी जर्नी वहां से स्टार्ट होने वाली है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूं तो आपको, ताकि आपको और अच्छे से दिखाई दे। ये देखिए दोस्तों, उसके बाद our driver will meet you and drive to Shimla is the capital of northern India state of Himachal Pradesh. दोस्तों, कुछ और जानकारी भी आपको इस वीडियो में साथ में दी जा रही है। शिमला जो है वो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है, समर कैपिटल ऑफ ब्रिटिशियंस के नाम से भी जानी जाती थी, और शिमला के अंदर वर्ल्ड हेरिटेज टॉय ट्रेन भी चलती है। ये भी एक बहुत ही बड़ी बात है शिमला के लिए। और जब आप जाएंगे तो शिमला आपको इतना रोमांटिक फील होगा, अगर आप एज अ हनीमून सेलिब्रेशन के लिए जा रहे हैं, कि आपकी मेमोरी में हमेशा के लिए कैप्चर हो जाएगा। शिमला के मॉल रोड पे आपको बहुत बहुत सारे टूरिस्ट प्लेसेस देखने को मिल जाएंगे। आप लोकली वहां पर जा करके एंजॉय कर सकते हैं। मॉल रोड के आसपास ही करीब 16 से 17 टूरिस्ट स्पॉट हैं जहां पर आप अपने फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ और अपने पार्टनर के साथ बहुत ही क्वालिटी टाइम को स्पेंड कर सकते हैं। दोस्तों, पूरा जो शिमला है उसका पूरा आर्किटेक्चर ब्रिटिशर्स ने बनाया था और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो वहां पर ऐसी आपको देखने में आएंगी कि देख करके आपको शायद उस जमाने की याद आ जाए। आइए दोस्तों, अब आपको आगे बताते हैं। Once the summer capital of British India, it remains the terminus of the narrow gauge Kalka Shimla railway completed in 1930 तीन। It is also known for the handicraft shop that line the mall, a pedestrian avenue as well as Lakkad Bazaar, a market specializing in wooden toys and crafts. दोस्तों, मॉल रोड के पास ही एक आपको फेमस लक्कड़ बाजार मिलेगा उस पुराने समय का, समय का जब ब्रिटिशर्स हुआ करते थे। और ये बाजार का लक्कड़ से आप खुद ही समझ रहे होंगे कि लक्कड़ का मतलब वुडन से जुड़ा हुआ है। उस समय यहाँ पर वुडन के टॉय और क्राफ्ट्स मिलते थे, इसलिए इसका नाम पड़ा लक्कड़ बाजार। आप जाकर के वहां पर उसी जमाने से लेकर के आज तक के बहुत ही ब्यूटीफुल क्राफ्ट्स और टॉय को परचेज कर सकते हैं। अराइव शिमला आप आएंगे उस दिन, चेक इन करेंगे होटल में और ओवरनाइट स्टे करेंगे। आप चाहें तो नाइट में होटल से निकल करके बाहर घूम भी सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, इधर उधर देख सकते हैं क्या आसपास में है।
अब बात कर लेते हैं डे टू की, आपको बताते हैं क्या-क्या होने वाला है। डे टू आपका होगा बहुत ही अच्छे टूरिस्ट प्लेसेस पर आप घूमेंगे शिमला के, कुफरी और शिमला। मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट करिए, विजिट करिए, half day city tour visiting जाइए आप, Indian Institute of Advance Studies जाने को मिलेगा, संकट मोचन टेम्पल आप जाएंगे, जाखू टेम्पल जाएंगे और आफ्टरनून में आप विजिट करेंगे कुफरी, जो सबसे फेमस टूरिस्ट स्पॉट है शिमला के लिए और पूरे शिमला का जो सबसे हाईएस्ट पॉइंट है वो कुफरी में आप जाकर के वहां पर एंजॉय कर सकते हैं और देख सकते हैं वहां से शिमला के अराउंड का नज़ारा। दोस्तों अब आपको आगे बता देते हैं इसके बारे में थोड़ी सी और डिटेल कुफरी के बारे में। India one of the best holiday paradise Kufri in Shimla is beautiful tucked on an altitude of 2622 metre की ऊंचाई पर। The place is a tourist hotspot for its awesome scenic and sports activity के लिए जाना जाता है। इवनिंग में free to stroll in the famous shopping place Shimla town, the mall and the Ridge. Evening में दोस्तों ये सब घूम करके आप जो भी मैंने आपको प्लेसेस बताए वापस आप पहुंचेंगे सिटी में, द मॉल और द रिज का आप आनंद लीजिए। वहां पर बहुत ही फेमस प्लेस आपको मिलेगा, मैं बताता हूं, द क्राइस्ट चर्च है, द रिज है, द स्कैंडल पॉइंट है, द मॉल है, द लक्कड़ बाजार है और बहुत सारे आपको टेम्पल और टूरिस्ट प्लेसेस देखने को मिलेंगे जहां पर आप फोटोजेनिक बहुत ही सुंदर ब्यूटीफुल फोटोज आप वहां पे क्लिक करवा सकते हैं। This large open space in the heart of town present excellent views of mountain ranges, Shimla landmarks, the neo-Gothic structure of Christ Church and the new Tudor library building are worth seeing. Overnight उसके बाद आप स्टे करेंगे शिमला में, जो भी आपको होटल हम लोग प्रोवाइड करने वाले हैं। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट डे थ्री की बात कर लेते हैं, इस दिन क्या होने वाला है। शिमला से आप चलेंगे Kullu Manali के लिए, जन्नत है, पूरे वर्ल्ड में फेमस है Kullu Manali. After breakfast checkout करिए होटल से, ड्राइव करके निकल जाइए manali के लिए, ड्राइवर आपको ले जाएगा। अराइव एट manali पहुंचिए, चेक इन करिए होटल में, रेस्ट करिए पूरे दिन और विजिट करिए the local markets, overnight stay करिए होटल में manali के। और आगे आपको कुछ और जानकारी देते हैं। At the northern end of the Kullu valley in Himachal Pradesh is a hill station situated at a height of 2050 metre in the Himalayas. ये ब्यास नदी, जिसे हम व्यास कहते हैं हिंदी में, उसके कोने पर यह सिचुएटेड है and near its source. It is a popular tourist spot for Indian in summer and magical snow covered place in winter. दोस्तों अगर पूरे इंडिया में हम बात करें हनीमून डेस्टिनेशन की, तो वो लिमिटेड हनीमून डेस्टिनेशन है जिसमें से manali का अपना बहुत बहुत फेमस नाम है। खास करके स्नोफॉल के दिनों में यहां पर सबसे ज्यादा हनीमून कपल्स आते हैं और उसके बाद समर वेकेशंस में यहां पर रोहतांग पास जैसे डेस्टिनेशन पे जाने के लिए सबसे ज्यादा हनीमून कपल्स पहुंचते हैं। तो टाइम आने वाला है, जाके बुक करवाइए इस पैकेज को और दोनों ही इंडिया के सबसे खूबसूरत डेस्टिनेशन पर हो करके आइए। अब चलते हैं डे फोर की आपसे बात कर लेते हैं, इस दिन क्या होने वाला है। डे फोर पर आप manali लोकल साइट सीइंग पर आप जाएंगे। manali लोकल साइट सीइंग का मतलब ये होता है manali जो लोकल है मतलब Manali mall road. Manali mall road के आसपास ये साइट सीइंग होता है। कई लोग पूछते हैं, कई व्यूवर्स पूछते हैं, सब्सक्राइबर पूछते हैं कि ये लोकल साइट सीइंग कितनी देर का होता है, तो मैं बताता हूं ये लगभग चार घंटे का लोकल साइट सीइंग होता है जिसमें आप अलग-अलग प्लेसेस पे जाते हैं। जो मैं आपको बता रहा हूं, हडिम्बा टेम्पल जो बिल्ट किया गया पंद्रह सौ तिरपन के अंदर, क्लब हाउस जाते हैं, तिब्बतन मोनेस्ट्री आप जाते हैं, वन विहार जाते हैं जहां पर बहुत सारी एक्टिविटी करने को आपको मिल जाएंगी। वशिष्ठ टेम्पल जा सकते हैं अगर टाइम मिला ड्राइवर को तो, जो अपने हॉट स्प्रिंग के लिए फेमस है। There are old temple dedicated to sage Vashishtha and to Lord Rama. तो ये दोस्तों आपको सारी चीजें नीचे आपको दिख रही होंगी, Hadimba Devi temple, club house, Manu temple, Van Vihar, Tibetan monastery, Vashishtha bath, hot spring water और टेम्पल, ये सब आपको देखने को मिलेगा। अब चलते हैं डे फाइव पर, manali से सोलांग वैली का आपका सफर। दोस्तों सोलांग वैली पूरी जन्नत है, बहुत सारी snow sports activity Solang valley में होती है और गर्मियों के दिनों में भी आप बहुत सारी स्पोर्ट्स एक्टिविटी यहां पर कर सकते हैं, जो मेरे वीडियो में आप YTBHARAT के देखेंगे। अगर मेरे पिछले वीडियो आप जाकर के देखें तो आपको डिटेल्ड मैंने बनाया है सोलांग वैली में कौन-कौन सी स्पोर्ट्स एक्टिविटी होती हैं, पूरे वीडियोस के साथ और इंफॉर्मेशन के साथ आप YTBHARAT को जाके सर्च करिए यूट्यूब पे और अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर लीजिए। दोस्तों एंजॉय करिए, मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट होटल से जल्दी से जल्दी निकलिए, लगभग आप नौ से दस के बीच में निकल जाएंगे तो आप पंद्रह किलोमीटर सोलांग वैली है माल रोड से सोलांग वैली पहुंच जाएंगे आप जल्दी से जल्दी, और वहां पे जाकर के फुल डे आप एंजॉय करिए। जो भी एक्टिविटी है, पैराग्लाइडिंग से लेकर के वहां पर आप रिवर क्रॉसिंग भी कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जो वहां पर आपको करने को मिलती हैं। इस outstandingly beautiful and ideal spot to view the majestic covered Himalayas, serenic natural surrounding. और शाम को पूरे दिन का आपकी यात्रा होती है, शाम को आप रिटर्न बैक हो जाते हैं होटल में। उसके बाद आपके पास क्वालिटी टाइम स्पेंड करिए, थोड़ा होटल से बाहर घूमना चाहते हैं घूम लीजिए।
जैसे भी आप टाइम स्पेंड करना चाहते हैं करिए, मार्केट जाना चाहते हैं मार्केट जाइए, वापस आइए, डिनर करिए, ओवरनाइट स्टे करिए। उसके बाद लास्ट डे सिक्स पर manali से दिल्ली आपका डिपार्चर होगा। ब्रेकफास्ट करिए, चेकआउट करिए होटल से, और चेकआउट करने के बाद आप निकल जाइए वापस दिल्ली के सफर पर। ऑन अराइवल ड्रॉप किया जाएगा आपको एयरपोर्ट या जहां भी आपका है, कश्मीरी गेट बस स्टैंड, जहां भी आप उतरना चाहते हैं वहां पर उतरिए आप दोनों जगहों से, या रेलवे स्टेशन। इसके बाद आपका टूर यहां पर फिनिश हो जाता है। कॉस्ट मैंने आपको बताई दी, होटल मैंने आपको बताई दिए, फिर भी इससे जुड़े हुए कोई भी सवाल आपके अगर रह जाते हैं तो आप ट्रैवल कंपनी के जो मैंने नंबर दिया है वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में जाके सिंपली कॉल करिए, इस पैकेज को बुक करवा लीजिए। मिलते हैं YTBHARAT के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव वीडियो में, जो आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैं नवीन दुबे आपके लिए समय-समय पर लेकर के आता रहता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं YTBHARAT के अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो और वो भी बिल्कुल फ्री में।